हाय एवरीवन, सो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं KPMG कंपनी के बारे में, ठीक है। और वीडियो में हम हर पॉइंट को डिस्कस करेंगे। मैं कोशिश करूंगा कोई भी पॉइंट हमसे मिस ना हो, और अगर कोई हो जाता है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। सो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें ये पता करना होगा कि KPMG मेजरली किन किन सेक्टर्स पर वर्क करती है। उसके बाद हम उसकी जॉब प्रोफाइल्स के बारे में बात करेंगे, जॉब डेजिग्नेशंस के बारे में बात करेंगे, फिर सीटीसी ब्रेकअप के बारे में बात करेंगे, और सीटीसी ब्रेकअप के बाद हम जाएंगे इसके वर्क कल्चर पर, वर्क कल्चर के बाद हाइक्स की बात करेंगे। तो काफ़ी सारे टॉपिक्स हैं, क्रिस्प में कंप्लीट करते हैं। तो सबसे पहले कंपनी का नाम है KPMG। तो KPMG कंपनी क्या है? तो सबसे पहले KPMG company big four companies में आती है। अब जो बिग फोर कंपनी है उसमें KPMG किस सेक्टर में वर्क करती है? तो ये audit, advisory, consulting, audit advisory और मेजरली टैक्स में वर्क करती है, ठीक है। सो ये इसकी फील्ड्स हैं। सो इन फील्ड्स में वर्क करने के हिसाब से आपको कोई भी पोजीशन इन तीनों मेजर डिपार्टमेंट में से किसी में भी आपको एलोकेट की जा सकती है। हो सकता है आपको टैक्स मिल जाए, ऑडिट मिल जाए, या आपको एडवाइजरी मिल जाए। तो बेस्ड अपॉन योर क्वालिफिकेशंस, तो मैं यहाँ पे एक जनरल चर्चा करने वाला हूँ, ठीक है। कोई भी ऐसे पर्टिकुलर किसी फील्ड के बारे में नहीं बताऊँगा, एक जनरल हर चीज़ में हम कवर करेंगे, ठीक है। सो इसमें ये मेजरली वर्क करती है और इसी में ये रिक्रूट करती है। अब जॉब प्रोफाइल्स क्या है, फ्रेशर को किस पोजीशन पर रिक्रूट करती है और उसके ऊपर की डेजिग्नेशंस क्या होती हैं, तो उस पर आते हैं। तो सबसे पहले जनरली ये फ्रेशर्स को जिस पोजीशन पर रिक्रूट करती है वो होते हैं एनालिस्ट, ठीक है। सो कहीं ना कहीं ये एनालिस्ट से रिलेटेड होता है, और उसके बाद एनालिस्ट को प्रमोशन देके एक पोजीशन अप कर कर उनको एसोसिएट कंसल्टेंट की पोस्ट पर प्रमोट कर दिया जाता है, और एसोसिएट कंसल्टेंट के बाद कंसल्टेंट की पोस्ट पर प्रमोट कर दिया जाता है, ठीक है। सो अब ये डिपेंड करता है आपके कॉलेज पे। अब जो एमबीए, अगर आप एमबीए वाले बंदे हो या आप आ, किसी एमबीए, आपने अगर एमबीए परस्यू करी है तो ये आपको डायरेक्टली कंसल्टेंट या एसोसिएट कंसल्टेंट की पोस्ट पर पिक करते हैं। और अगर आप अभी फोर ईयर ग्रेजुएशन ही किए हो तो ये आपको जनरली एनालिस्ट की पोस्ट पर रिक्रूट करते हैं, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं और इसकी सैलरी के बारे में डिस्कस करते हैं। तो इसकी जो सैलरी रेंज है वो स्टार्ट होती है 4.5 एलपीए, जो एक इनका मिनिमम पे है जो ये एनालिस्ट को पे करते हैं। अगर आप ऑन कैंपस या ऑफ कैंपस आप एज अ टीयर थ्री कॉलेज से बिलोंग करते हो, सो ये एक इनका जो मिनिमल पैकेज है जो जनरली ये ऑफर करते हैं वो है 4.5 एलपीए का। अब इस पैकेज में आपका कुछ वेरिएबल कंपोनेंट भी रहता है और इसमें आपके अवार्ड्स वगैरह भी ये ये आपको एडिशनली पे करते हैं। लेकिन आपकी जो इन हैंड सैलरी है वो कहीं ना कहीं थर्टी थाउजेंड के अराउंड आ रही होती है, ट्वेंटी एट के टू थर्टी थाउजेंड के बीच में आपकी इन हैंड सैलरी आ रही होती है हाथ में, ठीक है। सो इतना आपका कंपोनेंट रह सकता है हाथ में आने वाला, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है। बाकी इसमें आपका पीएफ डिडक्शन होता है और ग्रेजुटी फंड का डिडक्शन होता है, और बाकी इसमें थोड़ा बहुत वेरिएबल कंपोनेंट भी होता है। और फर्स्ट ईयर में हो तो हो सकता है आपको कुछ ज्वाइनिंग बोनस भी प्रोवाइड कराया जाएगा कंपनी की तरफ से। तो ये इनका सीटीसी रहता है। और अगर मैं बात करूं एमबीए कॉलेज को, तो ये एमबीए कॉलेज को अगर मैं आईआईएम्स वगैरह की बात करूं तो ये लोग 16 लाख रुपए तक का पैकेज ऑफर करते हैं, 16 एलपीए तक का पैकेज ऑफर करते हैं for the post of consultant. और उस पोजीशन पर आपकी in hand salary around ninety thousand to one lakh rupees आपके इन हैंड में बन रही होती है after deductions of all the taxes, PF and gratuity fund, ठीक है।
आगे अब बात करते हैं कंपनी की जॉब के बारे में, कैसे आपका कैरियर इसमें स्टार्ट होता है। तो सबसे पहले तो KPMG में अगर आप लोग रिक्रूट हुए हो तो सबसे पहले आपको आपके डिपार्टमेंट के अनुसार एक मतलब जैसे आपको पता होगा, जैसे एडवाइजरी में रिक्रूट हुए हो, टैक्स में हुए, जिसमें भी आप रिक्रूट हुए हो, सो उनकी रिक्वायरमेंट के अनुसार उन पर जिस प्रकार के क्लाइंट प्रोजेक्ट हैं उसके अनुसार सबसे पहले आपको ट्रेनिंग्स दी जाती हैं। अब जो ट्रेनिंग्स है वो एक वीक से लेकर एक महीने तक भी वेरी कर सकती हैं, डिपेंडिंग अपॉन आप किस डोमेन में जा रहे हो, क्योंकि यहाँ पे मैं एक जनरल पर्सपेक्टिव की बात कर रहा हूँ। सो, सबसे पहले uh, इसमें दो टाइप की ट्रेनिंग्स होती हैं, एक होती है जिसको हम बोलते हैं डेडिकेटेड ट्रेनिंग और एक होती है इंटरनल प्रोजेक्ट ट्रेनिंग। अब डेडिकेटेड ट्रेनिंग उन लोगों को दी जाती है जिनका वर्क ऐसा हो जो थोड़ा सा डिफिकल्ट होने वाला है, सो उनको एक डेडिकेटेड लाइव क्लासरूम ट्रेनिंग्स दी जाती हैं, या फिर हो सकता है आपको कुछ रिकॉर्डिंग्स वगैरह प्रोवाइड कराई जाएँ और ये ट्रेनिंग्स थोड़े टाइम तक चलती हैं। हो सकता है आपका काम में कुछ ज़्यादा खास सीखना सीखना आपको ना पड़े और आप स्टार्ट कर पाओ, तो उनको प्रोजेक्ट इंटरनल ट्रेनिंग एक वीक दो वीक तक की दे दी जाती है और उसके बाद उनका वर्क स्टार्ट हो जाता है। ये सब डिपेंड करता है कि आपको कौन से प्रोजेक्ट में लिया जाएगा, ठीक है। आपके प्रोजेक्ट के हिसाब से आपको इंटरनल प्रोजेक्ट ट्रेनिंग दी जाती है और अगर उन पर कुछ ज़्यादा रिक्वायरमेंट है आपको डेडिकेटेड ट्रेनिंग्स वो लोग प्रोवाइड कराते हैं, ठीक है। उसी के साथ उनके खुद के इंटरनल पोर्टल में काफ़ी सारी लर्निंग्स हैं, सो कोर्सेज़ हैं, तो वहाँ से आप जाके वो कोर्सेज़ कर सकते हो, लर्निंग्स कर सकते हो, उनका इंटरनल जो पोर्टल है सो वहाँ से जाके आप चीज़ों को सीख सकते हो और उसके बाद आपको प्रोजेक्ट दे दिए जाते हैं। अब जो प्रोजेक्ट हैं, प्रोजेक्ट में बेसिकली क्या होता है, तो प्रोजेक्ट में ओवरऑल पूरा वर्क कल्चर हर कंपनी में एक प्रोजेक्ट पर ही डिपेंड करता है, लेकिन तब भी अगर मैं बताऊँ तो as a big four culture आपको यहाँ पे ये बेनिफिट मिलेगा कि ऑब्वियसली आपको मैनेजमेंट अच्छा मिलेगा, ट्रांसपेरेंसी आपको देखने को मिलेगी काफ़ी ज़्यादा मैनेजमेंट के साथ, एंड सपोर्टिव एनवायरनमेंट आपको देखने को मिलता है। Because in all big four ये वाली चीज़ तो आपको कॉमन मिलती ही है। बाकी डिपेंडिंग अपॉन your project आपकी वर्क लाइफ वगैरह का रहता है कि आपको कितना आवर्स वर्क करने पड़ेंगे, आपका प्रोजेक्ट कितना हेक्टिक होने वाला है, ये सारा आपका प्रोजेक्ट डिपेंडेंट ही होता है, ठीक है। सो ये तो बात हो गई ओवरऑल प्रोजेक्ट्स वगैरह की। अब मेन चीज़ आती है हाइक्स और प्रमोशंस की। सो एज अ एनालिस्ट आप दो साल में एसोसिएट कंसल्टेंट की पोस्ट पर प्रमोट हो सकते हो और तब तक आपका पैकेज नौ लाख रुपए तक का हो जाएगा। तो आप सोच सकते हो कि आप 4.5 से 9 लाख पहुंच सकते हो दो साल में अगर आपका प्रमोशन हो जाता है। अदरवाइज तीन साल के गैप के बाद आपको एसोसिएट कंसल्टेंट की पोस्ट पर प्रमोट कर दिया जाता है, जिसमें आपका नौ लाख पैकेज हो जाता है। जनरली जो KPMG की हाइक्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी हैं, जो परफॉर्मेंस डिपेंडेंट होती हैं और आपकी हाइक टेन परसेंट से जनरली ऊपर होती हैं और ये आपकी परफॉर्मेंस और रेटिंग पर डिपेंड करती हैं, ठीक है। प्रमोशन की बात हो गई, हाइक्स की बात हो गई और रेटिंग्स की बात हो गई। अब बात करते हैं कुछ एडिशनल चीज़ों की। तो कैपजेमिनी, सॉरी कैपजेमिनी कह रहा हूँ, KPMG, सॉरी KPMG, अगर मैंने इससे पहले कभी कैपजेमिनी बोला हो सो सो KPMG मैं जो एक चीज़ है जो आपको देखने को अच्छी मिलेगी वो ये है कि चैलेंजिंग इन्वायरमेंट है, बट आपको उस हिसाब से रिवॉर्ड्स दिए जाते हैं, ठीक है। रिवॉर्ड्स आपको काफ़ी ज़्यादा मिलेंगे और आपको बोनसेस अच्छे मिलने वाले हैं कंपनी में, और जो इन्वायरमेंट है वो थोड़ा चैलेंजिंग होगा, क्लाइंट फेसिंग रहेगा, आपको क्लाइंट के साथ डायरेक्टली काम करने का मौका काफ़ी ज़्यादा मिलेगा, जिसमें आपकी मैनेजमेंट स्किल्स, कम्युनिकेशन स्किल्स, इन सब चीज़ों में आप सुधार कर सकते हो। तो ये कुछ एडिशनल बेनिफिट्स कंपनी के आउट ऑफ सीटीसी प्रोवाइड कराए जाते हैं, जिसमें आपको इस अवार्ड्स वगैरह उनकी तरफ से दिए जाते हैं, एडिशनल बोनस वगैरह आपको मिल सकते हैं, ठीक है। तो this is overall about KPMG. I hope आपको ये वीडियो पसंद आई हो और thank you so much for watching this video.